दोस्तों, पोस्ट ऑफिस पर शानदार भर्ती आ चुकी है जीडीएस के पद पर। जीडीएस का पूरा नाम ग्रामीण डाक सेवक होता है। इसमें अगर आप फॉर्म भरेंगे तो क्वालिफिकेशन सिर्फ और सिर्फ मैट्रिक पास होना चाहिए। इस वैकेंसी में मैं आपको बता दूं, कोई भी आपका जो है एग्ज़ाम नहीं होगा और इसका जो सिलेक्शन होगा वो आपका मैट्रिक बेस पे होगा। यदि आपका मैट्रिक में मार्क्स अच्छा है तो आप तो आपका इसमें सिलेक्शन हो सकता है। मैं आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी बताऊंगा कैसे आपको जीडीएस भर्ती का फॉर्म फिल करना है, क्योंकि यह भर्ती शानदार इसलिए है, इसमें जो है चवालीस हज़ार चवालीस हज़ार दो सौ अट्ठाईस पदों पर बहाली है और सिर्फ और सिर्फ ये वैकेंसी जो है दसवीं पास के लिए है। तो आप भी यदि दसवीं पास हैं और आपका एज अठारह साल से अधिक हो गया है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। वीडियो में शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहें और यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और यदि इसी तरह का आगे भी वीडियो पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको इस साइट पे आ जाना है और इस साइट का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर देंगे और आप आसानी से आ सकेंगे, या आपको गूगल में टाइप करना है जीडीएस ऑनलाइन। इसके बाद इंटर प्रेस करेंगे, इसका जो फर्स्ट वेबसाइट आएगा इंडिया पोस्ट जीडीएस ऑनलाइन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस फॉर्म को जो है आप तीन स्टेप में जो है पूरा कर सकते हैं, रजिस्ट्रेशन, अप्लाई ऑनलाइन और पेमेंट। तो यहाँ आप सबसे पहले नोटिस वाला ऑप्शन मिलता है, नोटिस देख सकते हैं। तो जैसे आप नोटिस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे नोटिफिकेशन का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है। तो इस प्रकार से जो है नोटिस ओपन होके आ जाएगा। तो यहाँ से जो है आप ये देख सकते हैं कि आपके स्टेट में जो है कितने वैकेंसी है। आंध्र प्रदेश में जो है तेरह सौ पचपन सीटें हैं और यदि आप आंध्र प्रदेश आंध्र प्रदेश में भरते हैं तो आपको तेलुगु लैंग्वेज जो है आना चाहिए। मान लीजिए आप जिस भी स्टेट से भरते हैं उस स्टेट का लोकल लैंग्वेज आपको आना चाहिए। और बिहार में आप देख लीजिए कि पच्चीस सौ अंठावन सीट है, यानी कि आप जहां से फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं वहां से आप कर सकते हैं। बस कंडीशन ये रहेगा कि आपको उस स्टेट का जो है लोकल लैंग्वेज आना चाहिए। तो अब हम चलते हैं ऑनलाइन कैसे करना है। तो फिर से आपको इसका मेन पेज पे आ जाना है और यहाँ आपको एक रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिलता है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे नीचे आपको दो ऑप्शन मिलता है, एक रजिस्ट्रेशन और दूसरा फॉरगेट रजिस्ट्रेशन। तो आपको जो है रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। तो यहाँ जो है सबसे पहले आपको मोबाइल नंबर इंटर करना है और उसके बाद वैलिडेट मोबाइल नंबर पे क्लिक करना है। डाल देते हैं मोबाइल नंबर। तो आपने जो मोबाइल नंबर दिया उस पर एक ओटीपी आया है, उस ओटीपी को यहाँ इंटर करना है।
ओटीपी इंटर करने के बाद आपको सबमिट ओटीपी पर क्लिक करना है। नीचे आपको ईमेल आईडी टाइप करना है और इसके बाद वैलिडेट ईमेल पर क्लिक करना है। आपका ईमेल आईडी पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ इंटर करना है और फिर से यहाँ सबमिट ओटीपी पर क्लिक करना है। और यहाँ आपको नेम टाइप करना है और यहाँ पे फादर्स नेम इंटर करना है और यहाँ आपको डेट ऑफ बर्थ इंटर करना है। इसके बाद यहाँ जेंडर सेलेक्ट करना है, community S T S C O B C जो भी हैं आप, इसका स्क्रॉल करके नीचे आना है। और यहाँ पे circle in which secondary school pass, तो यहाँ आप जिस भी स्टेट से मैट्रिक पास किए हैं वो स्टेट का नाम यहाँ सेलेक्ट कर देंगे। और इसके बाद यहाँ पे आप कब पास किए हैं वो सेलेक्ट करेंगे, यानी कि आप मैट्रिक कब पास किए हैं। और यहाँ पे कैप्चा इंटर करना है और यदि यहाँ आपको कैप्चा समझ में नहीं आए तो आपको यहाँ रिफ्रेश के आइकन पे क्लिक करना है, तो फिर से कैप्चा चेंज हो जाएगा। और जब आप कैप्चा इंटर कर देंगे उसका सबमिट पर क्लिक करना है। तो आप देख पा रहे हैं हमारा जो first state registration is complete, please continue filling the detail of registration. इस पर आपको ओके करना है और स्क्रॉल करके नीचे आना है। सबसे पहले यहाँ पे जो है आपका आधार कार्ड नंबर इंटर करना है। यदि आप हैंडीकैप्ड हैं तो इस पर आप एस करेंगे और नहीं तो यहाँ आपको नो करके आगे बढ़ जाना है। इसके बाद यहाँ आपको जो है अपना एक फ़ोटो अपलोड करना है और नीचे आपका सिग्नेचर, और फ़ोटो का फॉर्मेट जो होगा जेपीजी होगा और यानी कि फ़ोटो का जो साइज होगा वो 50 के बी तक होना चाहिए और इसका जो डीपीआई होगा 200 डीपीआई में होगा और इसका और इस फोटो का जो डायमेंशन होगा 200 गुने 230 पिक्सल में होना चाहिए। और उसी प्रकार से सिग्नेचर भी आपका जेपीजी में होगा और 20 के बी तक होगा और 200 डीपीआई में और 140 गुने 60 पिक्सल। तो हम पहले फोटोशॉप में इस प्रकार से बना लेते हैं फ़ोटो और सिग्नेचर को, फिर हम अपलोड करेंगे। तो फ़ोटो अपलोड करने के लिए यहाँ आपको चूज फाइल पे क्लिक करना है और आपको जो भी फ़ोटो इसमें अपलोड करना है वो सेलेक्ट करना है और ओपन कर देना है। सेम उसी प्रकार यहाँ आपको सिग्नेचर में भी चूज फाइल पे क्लिक करना है और आपको सिग्नेचर ले लेना है और ओपन पर क्लिक करना है और इसके बाद आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो इस प्रकार से एक बार आपको जो है अपना डिटेल मिला लेना है। इसके बाद इसका टर्म एंड कंडीशन पे टिक करना है और सबमिट पर क्लिक कर देना है। ये आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है, इसे आप सेव करके रख लें। और यहाँ आपको एक ऑप्शन मिल जाता है कंटिन्यू टू अप्लाई, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ आपका रजिस्ट्रेशन नंबर पहले से सेलेक्ट है और नीचे आपको जो है सेलेक्ट सर्किल, यानी कि आप किस स्टेट से फॉर्म को भरना चाहते हैं। आपको जो भी स्टेट से भरना हो उस स्टेट को आप सेलेक्ट करेंगे और इसका सबमिट पर क्लिक कर देंगे। तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आया है, उस ओटीपी को यहाँ इंटर करना है और उसके बाद यहाँ पे कैप्चा इंटर करना है और उसके बाद नीचे आपको नेक्स्ट का ऑप्शन मिलता है, आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। यहाँ आपका नेम दिख जाता है, उसका फादर्स नेम दिख जाता है और उसके बाद यहाँ पे आपका डेट ऑफ बर्थ और रजिस्ट्रेशन नंबर और इसके बाद यहाँ पे जो है आपको अपना एड्रेस टाइप करना है और यहाँ आपको पंचायत या डिस्ट्रिक्ट जो भी हो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लें और यहाँ पे अपना पिन कोड। और यदि आपका कम्युनिकेशन एड्रेस और परमानेंट एड्रेस यदि सेम है तो आपको सेम एज कम्युनिकेशन एड्रेस पे टिक कर देना है। इसके बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। यहाँ आपको जो ऑप्शन मिल जाता है सिलेक्ट बोर्ड, पहले से यहाँ circle which secondary school pass, आप बिहार से यानी कि मैट्रिक पास किए हैं और कब किए हैं। और इसके बाद यहाँ आपको ऑप्शन मिलता है सिलेक्ट बोर्ड, तो यहाँ से आप अपना बोर्ड सेलेक्ट कर ले। और इसके बाद यहाँ पे आपको जो है मार्क्स इंटर करना है। तो सबसे पहले आपको यहाँ जो है हिंदी सेलेक्ट कर लेना है। आपका मैट्रिक में हिंदी में कितना नंबर आया था वो यहाँ पे इंटर करना है। तो हम मार्कशीट देख लेते हैं। और यहाँ जो है आपको फिर दूसरा ऑप्शन मिलता है, आप एक्स्ट्रा में जो था क्या था, यानी कि पांचवा विषय आपका क्या था, संस्कृत, हिंदी, भोजपुरी, अरबिक जो भी था, तो यहाँ से आप ले लेंगे। और इसके बाद यहाँ आपको सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको सेलेक्ट डिवीज़न अप्लाइंग, आप किस डिवीज़न के लिए जो है अप्लाई करना चाहते हैं। इसके बाद यहाँ जो है आपको प्रेफरेंस दें, पोस्ट प्रेफरेंस देना है। यदि आप ओबीसी से भर रहे हैं तो आपको जो है ओबीसी ही प्रेफरेंस में डालना है, और यदि आप जनरल से डाल रहे हैं तो जनरल ही डालना है। तो इस प्रकार से आपको देना है। जैसे हम ओबीसी डाले हैं तो ओबीसी दे, ये जैसे हम ओबीसी डाले हैं तो ओबीसी दे रहे हैं। ये सब यूआर है तो ये सब में नहीं देंगे। इस प्रकार से हमारा पाँच हो गया है। और आपको यहाँ इसका टर्म एंड कंडीशन पर टिक करना है और यहाँ सेव एंड प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। डाटा सेव हो गया है और इसके बाद हम ओके करेंगे, फिर से हम ओके करेंगे। इसके बाद जो है पेमेंट पेज पे पहुंचा देता है और यहाँ से जो हम सौ रुपये का पेमेंट कर देंगे। तो मेक पेमेंट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद हम क्यूआर का ऑप्शन लेंगे क्योंकि यही क्यूआर सबसे साधारण होता है। सेलेक्ट योर क्यूआर पे क्लिक करेंगे और भीम यूपीआई ले लेंगे और यहाँ मेक पेमेंट पर क्लिक करेंगे। तो हमारा जो क्यूआर जनरेट हो जाएगा और हम किसी भी यूपीआई से इसका पेमेंट कर देंगे। तो हमारा मोबाइल से जो है पेमेंट सक्सेस हो गया है। इस प्रकार से जो है हमारा रिसीविंग मिल जाता है। तो आप इसे डाउनलोड करके अपने पास रख लें। दोस्तों अभी आपने देखा, मैंने आपको बताया कि जीडीएस का फॉर्म किस प्रकार से ऑनलाइन करना है। तो, तो हमने आपको बताया स्टेप बाय स्टेप कि किस प्रकार से इसे जो है इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर करें ताकि उन्हें भी ये जानकारी मिल सके। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।